मुझे फिल्म बहुत पसंद है मुगलियाजम अच्छा ड्रामा है अच्छी कहानी है लेकिन जो दिखाया गया है उसका सचाई से कोई लेना देना दूर दूर तक नहीं है हमारी प्रॉब्लिम ये है कि उस जेनरेशन से लेकर आज तक जो हमें पर्दे पे दिखा दिया गया हमने इसको सच मान लिया हमने कभी इतिहास के पन्य पलटने कोशिश नहीं की हमने दा ग्रेट मुगल मान लिया और ये नहीं सोचा कि जिसको हम दा ग्रेट मुगल कह रहे हैं ये वही आदमी है जो आगरा के किले के सामने मीना बाजार लगवाता था और लड़किया जाके पसंद करता था अपने हरम में भेजता था और फिर आप गलती करते हैं कि एक फिल्म बनाते हैं जिसका नाम है जोधा अकबर मतलब जोधा अकबर आप उसे लव स्टोरी के तरह करते हैं कि ये बड़ी शाश्वत प्रेम कता है जोधा अकबर वो तीसरी पत्नी थी अगर यहां भी बात रुख जाती तो हम मान लेती कि चलो अच्छी लव स्टोरी थी तीसरी पत्नी के साथ अकबर ने जिंदगी भर शादी का पवित्र बंधन निभा दिया जोधा बाई के 1562 में अकबर जोधा वाई से विवाह करते हैं और 21 जून 1576 को पूरा मालवा उजार देते हैं बाश बहादूर को मार देते हैं राणी रूप मती खुदकुशी कर लेती हैं क्यूंकि राणी रूप मती के रूप का उवर्णन सुनके ये आदमी पागल हो गया था अकबर के बारे में ये सुनते रहते हैं कि भेश पदल के घूमते रहते थे भेश पदल के घूमते थे क्यूं घूमते थे भेश पदल के प्रजा का हाल चाल जानने के लिए घूमते थे ये तो जूटा इतिहास है जो में पिलाया गया है सच ये है कि भेश पदल के अखबर था वो रानी रूपमती की सुन्दरता का उनणन कर रहा था कि कैसे दुनिया में रानी रूपमती से ज़्यादा सुन्दर कोई और नहीं है अकबर उस समूह में जो नाटक देख रहा था वहां खड़े हो गए और सुनते रहे बहुत देर तक और उनके दिमाफ में इ लाओ और रानी रूपमती को उठा के लाओ रानी रूपमती को लाने की बुसती थी रानी रूपमती थी बाश बहादूर बहुत बहादूर थे इन लोगों ने सरेंडर नहीं किया और अकबरी फॉजों ने पूरा मालवा तहस्नेहस कर दिया वो मालवा जो साहितिका संगी का लिटरेचर का अदब का गढ़ था जहां कोई बुराई ही नहीं थी मैं ये कह दूँ अगर एक जो परफेक्ट स्टेट होता है परफेक्ट ओर्डर में स्टेट होता है मालवा ऐसी जगे थी अकबरी फोजों ने सब बरबाद कर दिया ये जोधा बाई से शादी के तकरीब हिंदुस्तानी जाग चुके हैं जब हमें बताया जाता है कि हम इतने साल मोगलों के गुलाम रहे अरे ये तो जो सिलेबस में पढ़ाया गया है वो जूट है हमें कभी ये क्यों नहीं पढ़ाया गया कि हमीर सिंग ने महाराजा हमीर सिंग ने मुहम्मद बिन तोगला को छ हटोली के युद्ध में पराजित किया और बुरी तरह पराजित किया हमें सातुवी सदी क्यों नहीं गिनवाई जाती जब बप्पा रावल ने मुहम्मद बिन कासिम को इरान तक दोड़ा दोड़ा के मारा था यह सब हमें नहीं पढ़ाया जाता है कि भारत की सल्तनत नहीं दिल्ली सल्तनत थी यानि कोल मिलाकर दिल्ली के एरदगर दिराज करते थे अगर आप महरास्टा की तरफ देखें तो छत्रपति शिवा जी महरास्ट का डंका बज़रा था उनकी तलवारों के आगे किसी की मजाल नीती आके खड़ा हो जाए अगर आप साउथ की तरफ पते हैं ना दमगल ऑफ म्यूजेग दमगल ऑफ देश दमगल ऑफ बिजनेस पहली बात तो यह सोच बदल दीजे क्योंकि ये सिर्फ भगोले थे और ये बाद में लुटे रे थे इनकी तीसरी कोई पहचान नहीं है भगोले और लुटे रे तीसरी पहचान जो दी है वो इ पुन सकता ने दी है क्योंकि हम चुप चाप सुन गए और सहे गए